अगर आपके लैपटॉप पीसी में इस तरीके की प्रॉब्लम आ रही है, जैसे कि Boot Manager ये बार बार आ जाता है या फिर आप इस प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं, तो आपको जो video मैं स्टेप बताते जा रहा हूँ उन स्टेपों को आप यहाँ पर फॉलो कर लीजिएगा। और इसी के साथ में अगर आपका लैपटॉप यहाँ पर स्लो वर्क करता है या फिर आप अपने लैपटॉप पर अधिक ही काम करते हैं, तो आज की इस video से मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स बताने वाला हूं जो कि आप उनके ज़रिए से यहां पर बहुत सारे काम कर सकते हैं। और आप एक नॉर्मल विंडो पर काम करते हैं एक ही लैपटॉप पर, उसी लैपटॉप पर और बहुत सारे एक ही साथ में काम कर सकते हैं। तो video को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा। चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब कर दें, video को लाइक नहीं किया तो video को लाइक ज़रूर कर दें।
तो अभी आपने देखा मैंने यहाँ पर एंटर का बटन दबाया है। अगर आपके भी सामने कुछ ऐसे ही आ जाता है तो आपको यहाँ पर ज़्यादा कुछ करना नहीं है, सिर्फ एंटर का ही बटन दबाना है। बाकी आपको लैपटॉप छोड़ देना है। और इस बात को आपको ध्यान रखना है कि आपका जो लैपटॉप का चार्जर है, यानी कि चार्ज पे अपना लैपटॉप लगा देना है, ठीक है। यहाँ पर हो सकता है विंडो थोड़ा, जब भी अगर कोई भी एरर आता है तो हमारी विंडो ओपन होने में बहुत ज़्यादा समय ले लेती है। और ये आखिर आता कब है और इस तरीके की प्रॉब्लम कब हमारे लैपटॉप में शुरू होती है, जैसे कि जब हमारे लैपटॉप में कोई ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जिन्हें हमने काफ़ी समय से यूज कर रहे हैं और उन्हें हमने अपडेट ही नहीं किया है, ठीक है, और उनका अपडेट आ जाता है, यानी कि एक न्यू एप्लीकेशन में अपडेट आ जाता है। जैसे कि आप जानते हैं मोबाइल में आप कोई भी एप्लीकेशन यूज करते हैं तो उसका अपडेट आ जाता है, तो वो एप्लीकेशन सही तरीके से काम नहीं करती है जब तक कि आप उसे अपडेट नहीं कर लेते हैं, ठीक है। इसी के साथ में अगर आप विंडो को अपडेट नहीं करते हैं तब भी आपके लैपटॉप पीसी में विंडो प्रॉब्लम करती है। और अगर आप कोई सॉफ्टवेयर ऐसा यूज करते हैं तब भी आपको यहाँ पर वो वायरस के रूप में वहाँ पर आने लगते हैं और इससे यह है कि अब आपकी विंडो है वो यहाँ पर गड़बड़ करने लगती है। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और हमारा यहाँ पर अभी प्रोसेसिंग में चल रहा है जो कि आप देख ही पा रहे हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर कुछ सेकंड यहाँ पर इंतज़ार कर रहे हैं, देखते हैं क्या होता है अभी।
और मैं इस video को बिल्कुल भी कट नहीं करूँगा, ऐसे ही अपलोड करूँगा, ठीक है। क्योंकि अगर मैं video में कट कर देता हूँ तो आप लोगों को दिक्कत आती है। आप लोग कहते हैं कि भाई आपने शायद video कट कर दी, हमारा नहीं हो रहा है, कि आपने इतने जल्दी करके दिखा दिया, बहुत सारी बातें करते हैं आप लोग। तो मैं सोच रहा हूँ जो भी होगा वो आपको इस video में बिल्कुल साफ-साफ दिखे और एकदम बिल्कुल रियल, ठीक है। तो अगर आपके सामने कुछ इस तरीके से, जैसे कि मैंने ये लैपटॉप बिल्कुल मेरा सही चल रहा था और जैसे ही मैं यानी कि कहीं बाहर गया था और मैंने इस लैपटॉप को बंद करके पूरी तरीके से रख कर चला गया, ठीक है। पर जैसे ही मैंने अपने लैपटॉप को ओपन किया यहाँ पर अपना काम करने के लिए, तो इस तरीके का यहाँ पर एरर देखने को मुझे मिला था, ठीक है। अब आप देख सकते हैं जो हमारी प्रॉब्लम थी वो लगभग यहाँ पर सॉल्व हो चुकी है। चलिए हम यहाँ पर थोड़ा सा भी वेट करते हैं। अभी जो हमारा लैपटॉप की विंडो है यहाँ पर कुछ एरर था तो हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, देखते हैं अभी, ठीक है। जैसे कि अभी आप यहाँ पर देख पा रहे हैं मेरा जो लैपटॉप है वो चार्जिंग पे लगा हुआ है और इसके अपडेट आते रहते हैं, ठीक है। मुझे लग रहा है इसका कोई अपडेट आ गया होगा तभी इस तरीके की जो प्रॉब्लम है मुझे देखने को इसमें मिल रही है, ठीक है। तो चलिए मैं अपना यहाँ पर पासवर्ड डाल देता हूँ। अभी ये पूरी <laughs> तरीके से काम नहीं कर रहा है, देख पा रहे हैं मैं इसमें कोई बटन दबा रहा हूँ पासवर्ड के लिए, पर ये अभी नहीं कर रहा है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर सिंपली कुछ सेकंड वेट कर लेंगे, ठीक है। यही एक तरीका है, बाकी और कोई भी तरीका नहीं है। तो हम यहाँ पर थोड़ा सा इंतज़ार करते हैं और अब देख सकते हैं अब अपने आप ही यहाँ पर काम करने लगा है थोड़ा थोड़ा, ठीक है। तो अभी हमें थोड़ी देर यहाँ पर वेट कर लेना है, एक से दो मिनट के लिए लमसम, और उसके बाद में हम पासवर्ड डालते हैं, ठीक है। देख सकते हैं। तो इसी के साथ में जब भी अगर आप लैपटॉप पीसी यूज कर रहे हैं तो अपनी विंडो को अपडेट करते जाएं, ठीक है। कई बार ऐसा होता है कि हमारा लैपटॉप या पीसी है वो हमें लगता है कि हमारा इंटरनेट ज़्यादा खर्च कर रहा है, ठीक है। तो उसकी जो, जो ऑटो अपडेटिंग होती है वो हम बंद कर देते हैं, ठीक है। तो जब भी अगर आपके पास इंटरनेट है तो आप उसे पूरी विंडो के लिए अपडेट ज़रूर कर लें, ठीक है। अगर आपके पास वाईफाई है तो आप ज़रूर कर लें, ठीक है। या फिर आप ऐसी जगह पे गए हुए हैं जो कि अगर आपका इंटरनेट है बच रहा है या फिर आपके पास वाईफाई है तो वहाँ पर आप अपने लैपटॉप पीसी की विंडो है उसे अपडेट कर लें, सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लें और इसी के साथ में कुछ इसकी फ़ाइल होती हैं उन्हें आप डिलीट ज़रूर कर लें, ठीक है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं मैंने एक मिनट ही यहाँ पर रखा है, ठीक है। उसके बाद में हम यहाँ पर पासवर्ड डालते हैं। मैं अपना पासवर्ड यहाँ पर डाल रहा हूँ, मेरा पासवर्ड थोड़ा बड़ा है। अब मैं यहाँ से क्लिक कर देता हूँ। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं फाइनली हमारा लैपटॉप है वो ओपन हो चुका है। और अगर आपके पास कुछ इस तरीके की प्रॉब्लम आती है तो भाई आप इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलिए मैं यहाँ पर अभी माउस लगा लेता हूँ। अगर आपके लैपटॉप पीसी पर वो आ जाता है तो आप उसे इसी तरीके से करें, ठीक है, ज़्यादा कुछ भी ना करें, कहीं सेटिंग गड़बड़ हो जाए या कुछ भी। तो जानते हैं कि लैपटॉप पीसी की लैंग्वेज अलग होती है। तो मैं यहाँ पर टाइप पर सिंपली क्लिक करता हूँ, देख सकते हैं मुझे लग रहा है अब यहाँ पर पकड़ने लगेगा, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर माउस देख सकते हैं, मेरा यहाँ पर माउस काम करने लगा है। अब यहाँ पर ये आ गया है, ठीक है। मैं यहाँ पर रिफ़्रेश कर रहा हूँ, देख सकते हैं रिफ़्रेश भी काफ़ी समय में हो रहा है, ये अब होने लगा, ठीक है। रिफ़्रेश करने का और भी कई तरीके हैं, चलिए वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि अगर आप एक बार रिफ़्रेश कर लेते हैं माउस से, फिर एफ फाइव से आप यहाँ पर रिफ़्रेश करेंगे तो ये बार बार होता जाएगा। जैसे कि अभी आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, चलिए मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ आपको एफ फाइव, ठीक है। मैं इसे प्रेस करूँगा यहाँ पर, ठीक है, खाली ओनली इसी को ही, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं ये रिफ्रेश हो रहा है। इसी के साथ में विंडोज़ डी को दबाएंगे तब भी आप यहाँ पर रिफ्रेश कर सकते हैं, एक दो, ठीक है, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ठीक है। जैसे कि चलिए इस तरीके से भी यहाँ पर रिफ़्रेश कर सकते हैं। तो तीन तरीके से तो आप रिफ़्रेश कर ही सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको यहाँ पर थोड़ी भी video अच्छी लगी है तो video को लाइक कर देना। इसी के साथ में एक बार आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर विंडोज़ वाले आइकन पर जाना है, सेटिंग्स पे जाना है और अपनी विंडो ज़रूर चेक कर लेना है कि अपडेट तो नहीं मांग रही है। अगर अपडेट मांग रही है विंडो तो आपको अपडेट कर लेना है, ठीक है, ताकि अगर ये विंडो में कुछ भी चेंजेस होते हैं तभी आपको यहाँ पर ये दिक्कत देखने को मिलती है। तो अभी तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं मेरी विंडो अपडेट नहीं मांग रही है, जो कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर टिक सही देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो हो सकता है मेरे लैपटॉप पीसी में जो कुछ इसकी फाइल्स बन जाती हैं उन्हें डिलीट करने हो, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हैं रिसाइकल बिन में जो भी चीज़ें आप डिलीट करते हैं वो आपको इसमें देखने को मिल जाती हैं, ठीक है।
देख पा रहे हैं, ठीक है। तो आपको इन्हें डिलीट करना है तो आपको कंट्रोल ए यहाँ पर सिलेक्ट करना है और ये सारी की सारी डिलीट हो जाएंगी। इनसे यह है कि जो हमारा लैपटॉप है वो काफ़ी ज़्यादा स्लो चलता है, ठीक है। तो यहाँ से हम डिलीट कर देंगे सारी चीज़ों को, ठीक है। इसी तरीके से आपको इसमें ये देख लेना है कि कौन-कौन सी इसकी फ़ाइल्स हैं वो आपको डिलीट करना है, वो आपको यहाँ से सब कुछ कर देना है। इस पर मेरी पहले ही video बनी हुई है कि आप इसकी फ़ाइल्स को किस तरीके से डिलीट कर सकते हैं।
स्क्रीन पर देख पा रहे हैं हमने तीन चार यहाँ पर विंडो ओपन कर रखी है, पर हम इन पे कोई भी काम करते हैं तो वो अच्छी तरीके से नहीं कर पाते हैं, या फिर हमें एक साथ यानी समय को बचाने के लिए एक साथ हमें अपने लैपटॉप कंप्यूटर पीसी पर इतने सारे काम करने होते हैं ताकि हमारा जो समय बच जाए, तो इसका आप उस वक्त यूज कर सकते हैं। अब इसका यूज किस तरीके से करना है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं तो हम इस पर कोई भी काम करते हैं तो वो अच्छी तरीके से नहीं कर पाते, तो हम एक न्यू विंडो ओपन कर सकते हैं इसकी मदद से, ठीक है। अब इसे किस तरीके से यूज करेंगे, जैसे कि विंडोज कंट्रोल और डी दबाएंगे, ठीक है, विंडोज कंट्रोल और डी, तो हमारी एक न्यू विंडो ओपन हो गई है, ठीक है। इसी के साथ दोस्तों और भी आप यहाँ पर विंडो ओपन कर सकते हैं, जैसे कि हमारी दो विंडो नई ओपन हो गई है, ठीक है। और भी आप यहाँ पर विंडो ओपन कर सकते हैं, ठीक है, यानी कि विंडोज कंट्रोल डी की मदद से। अब इसी तरीके से आप इस पर भी काम कर सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पर व्हाट्सअप ओपन कर लेता हूँ अपना, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप जैसे कि क्रोम ब्राउजर या अन्य कोई भी वेबसाइट ओपन कर सकते हैं। अब आपको पीछे वाली उस पर जाना है जो आप काम कर रहे थे, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सिर्फ विंडोज कंट्रोल दबाना है और यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पर इनका आप यूज करके पीछे वाली विंडो पर आ सकते हैं और कतई बिल्कुल शुरू वाली पर विंडो पर आ सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप बारी-बारी से यहाँ पर काम कर सकते हैं। जैसे कि विंडो मैंने हटा दी। अब इस तरीके से हमें सबसे लास्ट वाली पे जाना है, तो हम इस तरीके से यहाँ से इसकी मदद से कर सकते हैं, ठीक है। जितनी आपने विंडो यहाँ पर बनाई होंगी उतनी विंडो का आप यूज कर सकते हैं इस तरीके से। अब ये आपको जो विंडो है कैंसिल करना है, वो किस तरीके से करना है, विंडोज, विंडोज के बाद में कंट्रोल फिर एफ फोर, ठीक है। इस तरीके से आप कैंसिल करेंगे, हमारी एक विंडो कैंसिल हो चुकी है। अब यहाँ पर एक विंडो हमारी ये वाली बची है व्हाट्सअप वाली, ठीक। विंडोज कंट्रोल दबा के और एफ फोर दबाएंगे, ठीक है, तो हमारी ये भी कैंसिल हो गई। तो कहने का मतलब है अब आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं दबाऊंगा और हमारी कोई भी विंडो नहीं है, यानी कि एक सिंगल ही ये विंडो है। तो इस तरीके से आप बहुत सारे विंडो यहाँ पर ओपन करके और उन पर काम कर सकते हैं। तो गाइस अगर आपको इस की के बारे में पता था तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, नहीं पता है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, video को लाइक करें और मिलते हैं नेक्स्ट video में नई ट्रिक के साथ।